सो गाइस तो मीशो पे मिलने वाले ये सबसे नंबर वन पर Gel eyeliner को अगर आप भी ख़रीदने का सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके बहुत काम की है, वीडियो को पूरा देखिएगा।
सो हेलो everyone, कैसे हैं आप लोग? मीशो और शॉपसी दो ऐसी शॉपिंग वेबसाइट हैं जहां आपको कम प्राइसेस में बहुत अच्छे अच्छे ऑफर मिलते हैं और इन ऑफर्स को देखते हुए तो मैं भी कई बार उल्लू बन चुकी हूँ। यस, आप लोगों ने सही समझा कि उल्लू बन चुकी हूँ, क्योंकि कई बार ऐसा लगता है कि यार इतने कम प्राइस में इतनी अच्छी चीज़, जैसा कि उनकी फ़ोटोज़ में दिखती है, उनके रिव्यूज़ में दिखती है, मतलब रिव्यू भी बहुत बड़ा मैटर करता है कि यार लोग Honest Review क्यों नहीं देते। तो मैंने जब वो चीज़ परचेज़ करनी चाहे कि मैंने क्या चीज़ परचेज़ किया, वो थंबनेल में आप देख ही रहे होंगे कि मैंने परचेज़ किया है ये music Flower का eyeliner, जिसको मैंने परचेज़ किया है मीशो से। एंड सेम चीज़ शॉपसी पर भी थी, सेम चीज़ फ्लिपकार्ट पर भी थी। एंड प्राइस इसका भी दो चार रुपये का कुछ अप एंड डाउन था, लेकिन मीशो से ये वन ट्वेंटी रुपीज़ का eyeliner मुझे लगा कि वन ट्वेंटी रुपीज़ का Gel eyeliner, पहले तो मेरे दिमाग में आया कि यार ये फेक होगा, लेकिन फिर जब मैंने उसके रिव्यूज़ पढ़े ना, रिव्यूज़ पढ़ने के बाद एट्टी परसेंट रिव्यूज़ ऐसे थे ना, बहुत अच्छा है, वेरी नाइस, बहुत अच्छे से लगता है, स्मच प्रूफ है, मतलब ऐसे सब कुछ लिखा हुआ था। लेकिन ट्वेंटी परसेंट रिव्यूज़ ऐसे भी थे जिन्होंने कहा था कि हमें ये प्रोडक्ट अच्छा नहीं लगा, not suitable, ये समथिंग कुछ भी। तो मुझे लगा एट्टी परसेंट लोगों की मेजोरिटी अच्छी तरफ है, पॉजिटिव तरफ है, तो चलो एक ट्राई करते हैं, वन ट्वेंटी में क्या जा रहा है। वन ट्वेंटी रुपीज़ का परचेज़ कर लिया एंड परचेज़ करने के बाद आपके साथ मैं इसका एक लाइव डेमो दिखाती हूँ कि ये कैसा है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है, कहीं आप लोग भी मेरी तरह यस उल्लू ना बन जाए, क्योंकि रिव्यूज़ देखकर बहुत लोग चीज़ें परचेज़ करते हैं। तो मैं सभी से कहूँगी भैया Honest Review दिया करो, बहनों Honest Review दिया करो, क्योंकि कई बार क्या रहता है ना कि हमारे रिव्यू के अकॉर्डिंग किसी के पैसे ख़राब हो जाएँ तो वो चीज़ अच्छी नहीं है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि किस टाइप का ये प्रोडक्ट है।
सो गाइस, तो ये है music Flower का Gel eye liner, जो कि long wear gel eye liner है। कुछ इस तरह के आउटर बॉक्स में आता है। थ्री इयर्स की शेल्फ लाइफ है। प्राइस है इसका one twenty rupees and outer box है। देखने में तो ये काफ़ी ज़्यादा बहुत ही प्यारा लगता है, अट्रैक्टिव लगता है और लगता भी है कि आप इसे परचेज़ कर लें, क्योंकि बहुत दिखने में भी बहुत अच्छा है, लगता है कि हाँ एक जेन्युइन चीज़ होगी इसके अंदर। एंड इसको ओपन करने के बाद इसके अंदर दो इस तरह से बहुत प्यारे प्यारे क्यूट से छोटे छोटे पॉट दिए गए हैं, जिसके अंदर है Gel eyeliner एंड एक eyeliner है ब्राउन शेड में आपको मिल जाएगा, डार्क ब्राउन में, जो कि आईब्रो फिलिंग के काम आता है। एंड सेकंड जो है ब्लैक कलर में, जो कि आपका Gel eyeliner है एंड आप उसे एज ए काजल भी लगा सकते हैं। एंड इसके साथ दिए गए हैं दो ब्रश, एक eyeliner लगाने के लिए एंड आईब्रो फिलिंग करने के लिए एंगुलर ब्रश दिया गया है। सो गाइस, तो मैं अभी आपको यहाँ पर कुछ लगा के दिखाती हूँ और उसके बाद मैं इसकी टेस्टिंग करने वाली हूँ कि देखिए आप लोगों के सामने ये वाटरप्रूफ है या नहीं है एंड ये स्मच प्रूफ ही है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं ये ब्राउन कलर की शेड लेती हूँ। दिखने में ये शेड बहुत ज़्यादा प्यारी है, ऐसा लग रहा है कि हाँ बहुत अच्छी सी चीज़ है। एंड ये ब्लैक कलर भी मैं आपको यहाँ पर ट्राई करके दिखाती हूँ।
एंड मैंने इसे फ़र्स्ट टाइम जब ट्राई किया ना, सच में मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ ये हॉनेस्टली एक रिव्यू मैं ज़रूर शेयर करूँ ताकि आप लोगों को कोई पता चले कि ये लाइनर कैसा है, आप लोग परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो देखिए मैंने अपने हाथों पर इसे लगाया है और मैंने काफ़ी देर वेट किया, मुझे लगा कि चलो इसे थोड़ा टाइम देते हैं एंड उसके बाद मैं इसका वाटरप्रूफ टेस्ट करूँगी। एंड मैंने पानी भी लगा के देखा एंड पानी लगाने के बाद मुझे लगा शायद ये अब ड्राई हो जाएगा, लेकिन ये फिर भी एज इट इज़ देखिए कितनी गंदी तरह से स्मच हो रहा है। तो इससे ये प्रूफ तो हो गया है, ये वाटर प्रूफ भी नहीं है और स्मच प्रूफ भी नहीं है। तो तो अब आप लोग खुद देख सकते हैं कि आप इसे परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए।
तो फ्रेंड्स देखा आपने, मतलब मैंने इसको इतनी देर तक अपने हाथों पे ड्राई होने के लिए रखा, लेकिन फिर भी ये बिल्कुल अच्छे से नहीं आ, मतलब ऐसे नहीं लगा कि ये उतरेगा नहीं, बिल्कुल वाटर प्रूफ नहीं है, स्मज प्रूफ नहीं है, बिल्कुल अच्छे से स्वैप कर तो वो हो जाता है। और बिल्कुल ऐसे ना रफ रफ सा लगा मुझे, इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। लगाने देखो, लगाने के बाद एक अच्छी सी शाइन आ रही थी, लेकिन अगर हम इसके ऊपर हल्का सा अभी इसको स्वैप करते हैं तो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो वो चीज़ हमें लाइनर्स के अंदर नहीं चाहिए होती है। एटलीस्ट हम लाइनर लगाते हैं, अगर हम वर्किंग हैं या नहीं भी हैं वर्किंग, हम लगाते हैं तो हमें ये तो होता है ना पाँच से छः घंटे हमारी आईज़ पर एज इट इज़ बना रहे। लेकिन जो लगाने के बाद हल्का सा ऐसे किया, भैया वो तो बिल्कुल ही काली कर देगा, चुड़ैल बना देगा हमें। तो ऐसी चीज़ हमें नहीं चाहिए होती ना। तो मैं आ, मेरी तरफ से ये Honest Review था कि मैं इसे रिकमेंड नहीं करती हूँ। लेकिन अगर आप बिगनर हैं, ट्राई कर रहे हैं कि आपको लाइनर सीखना है लगाना और आपको चाहिए ऐसा कि कुछ जेल में मिल जाए जिसको लगाना ईजी हो, बहुत अच्छी लुक दे एंड उसको बाद में रिमूव करना भी ईजी हो, तब आप ले सकते हैं। क्योंकि वाटरप्रूफ होगा तो वो जल्दी से रिमूव नहीं होगा। तो डेफिनेटली सी बात है कि फिर आप इसको ट्राई कर सकते हो। तो सिर्फ और सिर्फ मैं बिगनर के लिए इसको रिकमेंड करती हूँ, अदरवाइज़ जो प्रोफेशनल हैं या फिर जो वर्किंग है या फिर जो लॉन्ग टाइम तक आइज़ पर लाइनर लगाना पसंद करते हैं तो उनके लिए बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करती हूँ। जैसे मैं स्पेशली अगर घर पर रहती हूँ, मैं लाइनर लगाने के बाद पूरा दिन उसको स्टेबल रखती हूँ अपने आइज़ पर एंड मेरी आइज़ में इचिंग भी बहुत ज़्यादा होती है तो बहुत ज़्यादा ऐसे करती रहती हूँ। लेकिन उसके बाद भी जो मेरे पास eyeliner मैं यूज़ करती हूँ ना, वो बिल्कुल भी टस से मस नहीं होता है। उसकी वीडियो भी मैंने बनाई हुई है, मैं लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप चेकआउट कर सकते हो कौन सा लाइनर है। लेकिन इसको अगर मैं लगा लूँ तो मैं बताऊँ कि आधे घंटे में ही मैं चुड़ैल बन जाऊँगी, क्योंकि मेरी आइज़ पे इतनी ज़्यादा इचिंग होती है और मैं स्पेक्स भी पहनती हूँ और स्पेक्स में अगर थोड़ी देर उतार दूँ तो मेरी आइज़ में बहुत इचिंग होती है। तो मेरी तरफ से तो बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। आई होप कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कुछ लोगों ने कुछ ही लोगों ने अगर इसे परचेज़ किया हुआ है तो आप लोग अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना कमेंट में कि आप लोगों के लिए इसका कैसा एक्सपीरियंस है। हो सकता है मेरे पास ये कुछ और डुप्लीकेट आ गया हो, लेकिन ये music Flower का जो आई gel eye liner है, मैं इसे बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करती हूँ। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and thank you for watching. Bye bye, take care.